आई जी ओम प्रकाश पासवान आज हनुमानगढ़ दौरे पर रहे। दरअसल आई जी ओम प्रकाश पासवान के निर्देशन में एक नवाचार पिछले दो ढाई सालों से जारी है। पुलिस पब्लिक पंचायत का आयोजन कर रहे हैं। ग्राम पंचायत स्तर पर एक तरह से संवाद का एक जरिया है जिसके सकारात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं। ऐसी ही एक पब्लिक पंचायत का आयोजन लोंगेवाला में किया गया। यहाँ बड़ी संख्या में ग्रामीण मौजूद रहे। गौरतलब है कि इस पंचायत में पुलिस प्रशासन और ग्रामीणों के द्वारा सहयोग करते हुए पचास कैमरे लगाए गए हैं। इन कैमरों के जरिए कई चोरियों का भी खुलासा हुआ है। आई जी ओम प्रकाश पासवान ने कहा कि हमारी कोशिश यही है कि पुलिस और पब्लिक के बीच संवाद कायम रहे और दोनों मिलकर समाज के लिए कुछ बेहतर कर पाएं। इस दौरान हनुमानगढ़ एस पी विकास सांगवान सहित अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। वहीं पिछले दस दिनों से जारी एरिया डोमिनेशन कार्रवाई के तहत भी बीकानेर रेंज में अपराधियों की धरपकड़ हुई है, जिसमें कई हार्डकोर क्रिमिनल धरे गए हैं। साथ ही साथ अवैध मादक पदार्थ बरामद किए गए हैं। एन डी पी एस के भी मामले दर्ज हुए हैं। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि आई जी ओम प्रकाश पासवान की अगुवाई में ये कोशिश हो रही है कि एक तरफ अपराधियों की धरपकड़ हो, दूसरी तरफ पुलिस और पब्लिक के बीच संवाद कायम होते हुए इस तरह से कोशिश की जाए जिसमें नशे के खिलाफ भी माहौल बने और अपराधियों के खिलाफ एक जागरूकता आए।
आर ए एस प्रियंका बिश्नोई की मौत के मामले में राज्य सरकार की ओर से गठित उच्च स्तरीय जांच कमेटी पहुंची जोधपुर। एम्स अस्पताल और वसुंधरा अस्पताल में घंटों मामले की की जांच, कई वरिष्ठ चिकित्सकों के लिए बयान तो वही कई दस्तावेजों को खंगाल कर जांच रिपोर्ट की तैयार। आर ए एस अधिकारी प्रियंका बिश्नोई के मामले में राज्य सरकार की ओर से गठित पांच पांच सदस्यीय विशेष जांच कमेटी आज दोपहर जोधपुर पहुंची। जांच कमेटी सबसे पहले एम्स अस्पताल पहुंची, जहां उन्होंने एम्स अस्पताल की अपने कमेटी के साथी सदस्यों के साथ काफी लंबी चर्चा की। इस दौरान एस एन मेडिकल कॉलेज की प्रिंसिपल भारती सारस्वत भी एम्स अस्पताल पहुंची और उन्होंने कुछ दस्तावेज जांच कमेटी को हस्तांतरित किए। इस दौरान जांच कमेटी ने करीब आधे घंटे तक उन दस्तावेजों की जांच की और लगभग चार घंटे तक उन्होंने एम्स अस्पताल में पूरे दस्तावेज खंगाले। करीब शाम साढ़े पाँच बजे यह टीम वसुंधरा अस्पताल पहुंची और उन्होंने यहां जांच कमेटी ने वसुंधरा अस्पताल के चिकित्सकों के साथ सभी स्टाफ से बयान लिए और एक पूरी तथ्यात्मक रिपोर्ट तैयार की है। हालांकि जांच कमेटी ने मीडिया के सामने कुछ भी खुलासा करने से फिलहाल इनकार किया और उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले की जांच रिपोर्ट तैयार होगी। कमेटी अपनी जांच रिपोर्ट कल राज्य सरकार को सौंपेगी और उसके बाद यह तय होगा कि इस मामले में क्या अस्पताल प्रशासन की कहीं कोई लापरवाही रही है या नहीं।
कोचिंग सिटी कोटा के बाद अब चित्तौड़गढ़ में भी डिप्रेशन मिस्ट्री सामने आई है। हॉस्टल में रह रहे एक छात्र ने फंदे पर लटक कर जान दे दी। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
चित्तौड़गढ़ जिले के कपासन कस्बे में स्थित आर एन टी कॉलेज के हॉस्टल में एक युवक ने फंदे पर लटककर आत्महत्या कर ली। आर एन टी कॉलेज campus के कमरा नंबर तीन सौ नौ में फंदे पर छात्र का शव लटके होने की सूचना मिलते ही कॉलेज कैंपस में हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है मृतक छात्र राहुल रावत अजमेर के पुष्कर का रहने वाला था और आर एन टी कॉलेज के कृषि स्नातक प्रथम वर्ष का छात्र था। अठारह सितंबर को ही छात्र राहुल हॉस्टल में रहने आया था। कल शाम पाँच बजे साथी राहुल को कमरे में ही छोड़कर गए थे, लेकिन लौटकर आए तो राहुल कमरे में फंदे पर लटका हुआ मिला था। सूचना मिलने के बाद पहुंची पुलिस ने सबको कपासन अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया था। परिजन भी पुष्कर से मौके पर पहुंच गए थे। कई घंटों तक पुलिस, परिजन और कॉलेज प्रशासन के बीच वार्ता भी हुई। फिलहाल पुलिस ने परिजनों की रिपोर्ट पर मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करा सब परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। कुल मिलाकर एजुकेशन क्षेत्र से आने वाली ऐसी घटनाएं अब विचलित कर रही हैं। निश्चित तौर पर जिस तरह से कोटा के बाद अब चित्तौड़गढ़ से छात्र के सुसाइड की घटना सामने आई है, जांच का विषय है और इसके लिए पुलिस ने भी पूरे मामले की गंभीरता से जांच शुरू कर दी है।
हर साल भरने वाले नगर निगम कोटा के राष्ट्रीय दशहरा मेले को लेकर इस साल भी तैयारियां तेज हो गई है। मेला समिति अध्यक्ष विवेक राजवंशी के नेतृत्व में आज हुई मेला समिति की बैठक में आयोजन से जुड़े कई बड़े फैसले लिए गए। तीन अक्टूबर को मेले के उद्घाटन समारोह में इस साल सीने अभिनेत्री और सांसद हेमा मालिनी आने वाली है, जो कि दुर्गा नृत्य पर प्रस्तुति देगी। इस बार लोकसभा स्पीकर ओम बिरला व्यक्तिगत रूप से इस बात की मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि कोटा के राष्ट्रीय दशहरा मेले के सारे आयोजन भव्य हों। Drone show, laughter show, cine night के अलावा मेले के कई बड़े आकर्षण रहने वाले हैं और कई बड़े कलाकार मेले में शरीक होने वाले हैं। पिछले साल के आठ करोड़ के बजट को भी इस साल बढ़ा करके दस फीसदी तक बढ़ा दिया गया है ताकि मेले के स्वरूप को और भी भव्य बनाया जाए। नगर निगम कोटा को कई बड़े इवेंट्स के लिए बड़े प्रायोजक भी मिल गए हैं और इसीलिए माना जा रहा है कि आय व्यय के लिहाज से भी इस बार का मेला ज़्यादा संतुलित होगा। लेकिन मेले का सबसे बड़ा आकर्षण होगा दशहरे के दिन होने वाला रावण दहन।
जम्मू कश्मीर में शहीद हुए सेना के जवान रामकिशोर का आज उनके पैतृक गांव दूल्हे राय का घेर में पूर्ण सैनिक सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। केंद्र सरकार के केंद्रीय राज्य मंत्री एस पी सिंह बघेल, राज्य मंत्री गृह एवं प्रभारी मंत्री जवाहर सिंह बेडम, अध्यक्ष राज्य स्तरीय सैनिक कल्याण सलाहकार समिति प्रेम सिंह बाजौर ने शहीद के घर पहुंचकर उनके पार्थिव शरीर पर पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी तथा उनके परिजनों से मिलकर उन्हें ढांढस भी बनाया।
की जय और वीर शहीद रामकिशोर अमर रहे के नारों के बीच दूर दराज से आए हजारों लोगों ने अपने लाडले शहीद को अंतिम विदाई दी। केंद्रीय राज्य मंत्री एस पी एस बघेल, राज्य मंत्री और प्रभारी मंत्री जवाहर सिंह बेडम, अध्यक्ष राज्य स्तरीय सैनिक कल्याण सलाहकार समिति प्रेम सिंह बाजौर, जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी, पुलिस अधीक्षक सुमित मेहरना ने तिरंगा में लिपटे शहीद के पार्थिव शरीर पर पुष्प चक्र अर्पित किए और श्रद्धांजलि दी। उन्होंने शहीद के पिता महावीर सिंह, धर्मपत्नी पूजा और उनके परिजनों को ढांढस बंधाया। केंद्रीय राज्य मंत्री एस पी सिंह बघेल ने कहा कि इतनी कम उम्र में परिवार के सदस्य का दुनिया से चला जाना किसी भी परिवार के लिए बहुत दुख का विषय है, लेकिन उन्होंने देश के लिए शहादत देकर परिवार के साथ ही पूरे प्रदेश का सिर गर्व से ऊंचा किया है। हमें अपने वीर शहीद के बलिदान पर गर्व है। राज्य सरकार एवं प्रशासन दुख की इस घड़ी में परिवार के साथ खड़ा है।
प्रभारी मंत्री ने शहीद की अंत्येष्टि से पूर्व पार्थिव शरीर को कंधा दिया। भारी गम और गर्व भरे माहौल में शहीद को मुखाग्नि दी गई। तिरंगा में लिपटे शहीद के पार्थिव शरीर को सैनिकों ने गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया।